Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes. हमारे जितने भी कोर्सेज हैं they are very well structured and unlimited access 24/7। हमारा जितने भी मटेरियल हैं, जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं उनकी, लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। उसके लिए Unacademy Learning App download करें गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड उसके बाद लेना होगा आपको हमारा NEET UG का पेड Subscription, जिसके कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं। लेकिन एक साल या दो साल का ऑप्शन सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड है, क्योंकि NEET UG का सिलेबस काफ़ी वास्ट होता है, थोड़ा टाइम लगता है उसकी प्रिपरेशन में। एंड आप देखेंगे कि एक साल में आप सिर्फ सिक्स थाउजेंड एक्स्ट्रा ऐड करते हो तो आपको मिलता है दो साल का subscription. And on top of that अगर आप मेरा कोड, रेफरल कोड लव टेन, LUV10, ये यूज़ करते हो तो आपको मिलता है एक्स्ट्रा टेन परसेंट का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइस थी। Uh, मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तव है, मैं मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर इस समय काम कर रहा हूँ। एंड आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हो तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक ऐड कर दिया है। तो आज बात करते हैं Thyroid Gland की। Thyroid Gland भी काफ़ी आपने सुना होगा कि Thyroid Gland, उसका थायराइड बढ़ा हुआ है, उसका थायराइड कम है, क्योंकि काफ़ी एक पूरे वर्ल्ड में थायराइड की प्रॉब्लम काफ़ी बढ़ गई है आज, आज की डेट में। तो I hope कि कहीं ना कहीं आपने सुना हो, नहीं सुना तो अच्छी बात है, कोई डरने की बात नहीं, आज आप सुन लेंगे। तो अब बात आती है कि हमने इतनी एंडोक्राइन ग्लैंड्स तो पढ़ ली, अब थायराइड की बात आती है। तो थायराइड, जैसे मैं एक ओवरव्यू देता हूं पहले, तो थायराइड से याद रखिएगा कि बेसिक बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म है, जिसको हम बीएमआर बोलते हैं, बेसल मेटाबॉलिक रेट, ठीक है, यानी कि बीएमआर क्या होता है कि आप लेटे हैं, आराम से लेटे हुए हैं, कुछ ज़्यादा एक्टिविटी नहीं कर रहे, यानी कि सबसे कम एक्टिव स्टेट में, तब भी आपकी बॉडी के अंदर ढेर सारे डिफरेंट प्रोसेसेस तो चल रहे हैं ना, उनके लिए भी आपको एनर्जी चाहिए। तो वो कितनी एनर्जी चाहिए आपको टोटल मिला के, वो आपका बीएमआर डिसाइड करता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो कंट्रोल करता है बेसिकली वो थायराइड होता है। तो थायराइड रिस्पॉन्सिबल होता है बीएमआर के लिए, और भी छोटी-मोटी चीज़ें हैं, चलिए अब डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि थायराइड, थायराइड है कहाँ। तो आप राइट साइड में ये जो डायग्राम देखोगे, ये क्या है आपका ट्रैकिया। ट्रैकिया बताया हुआ है मैंने ना, विंड पाइप था, याद होगा, जिसे आप सांस लेते हो तो जिससे अंदर जाती है, इसके दोनों तरफ है थायराइड, ठीक है। तो अब एक एक करके पहला देखेंगे, consist of two lobes located on the either side of trachea. ये पॉइंट तो क्लियर हो गया, इसमें कुछ सो-, अ, सोचने की जरूरत ही नहीं। अब आप देखेंगे कि एक लोब इधर है, एक लोब इधर है, दो लोब्स हैं, लेकिन ये आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक। तो ये जो जुड़े हुए हैं, इस स्ट्रक्चर का नाम होता है इस्थमस, ठीक। तो दो चीजें तो हमने जान ली, कहाँ है दो लोब्स हैं और कैसे जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब थायराइड के अंदर बहुत सारे फॉलिकल्स और स्ट्रोमल टिश्यूज हैं। फॉलिकल्स कुछ नहीं, आप समझ लीजिए स्पेसेस होती हैं जिसमें सिक्रीशन आते हैं, ठीक है, छोटे छोटे स्पेसेस हैं जिसमें सिक्रीशन आते हैं, ठीक। अब बात आती है कि ये हार्मोन कौन कौन से फेंकता है, ठीक है ना। अब अब, अब तो हमको जानना है। हाँ चलिए, ये एक पॉइंट बच गया कि फॉलिकल्स हैं, फॉलिकल्स तो हमने कैविटी बताया, लेकिन उन कैविटी को जो भरने वाली सेल्स हैं, उनकी सराउंडिंग सेल्स हैं, वो फॉलिकुलर सेल्स हैं। तो यही क्या करेंगी, ये इन कैविटी को एनक्लोज कर रही हैं। आप समझ लीजिए कैविटी है और कैविटी की जो बाउंड्री है वो फॉलिकुलर सेल्स हैं जो अपना सीक्रीशन इस कैविटी में फेंकती चली जाएंगी, ठीक है। अब ये सीक्रीशन क्या हो गए, हार्मोन्स होते हैं। तो इसमें कितने तरीके के हार्मोन्स होते हैं हम देखें तो सबसे पहले तीन होते हैं, दो मेन होते हैं, एक हम बाद में बात करेंगे। तो मेन जो दो हार्मोन है वो होता है टेट्रा आयोडोथायरोनिन, या इसी को बोलते हैं थायरॉक्सिन, ठीक। और दूसरा होता है ट्राई आयोडोथायरोनिन, ठीक है, टेट्रा और ट्राई। अब बात आती है कि हम नाम में ही देख रहे हैं आयोडोथायरोनिन, ठीक है, आयोडो, आयोडो क्या होता है, आयोडीन। इसीलिए आपने देखा होगा ना नमक जो हम खाते हैं, आयोडाइज सॉल्ट, वो इसीलिए होता है क्योंकि आयोडीन चाहिए इन दोनों, ये जो दो हार्मोन्स हैं इनकी फॉर्मेशन के लिए आयोडीन चाहिए होता है। तो इसीलिए नमक से बेसिक जितनी आयोडीन हमको चाहिए वो हमको मिल जाती है। इसीलिए नमक जनरली आयोडाइज्ड सॉल्ट होते हैं कि इसके लिए आपको इस हार्मोन्स की कमी आयोडीन के कारण ना हो। कमी कई रीज़न से हो सकती है। अब आपकी थायराइड ही मान लीजिए गड़बड़ हो गई, ठीक है, नहीं बना रही, लेकिन आयोडीन की कमी से ना हो, इसलिए आयोडाइज सॉल्ट खाना चाहिए, ठीक। तो अब बात आती है कि अगर कमी हो गई तो क्या होगा, ठीक है। अगर कमी हो जाएगी तो क्या होगा, सिंपल सी चीज़ है, हमारी बॉडी में थायराइड की कमी हो गई तो क्या होंगी, ये जो थायराइड की सेल्स हैं, अंदर मैंने बताया कैविटी है ना, तो ये बढ़ने लगती हैं साइज में, ठीक है। इसको हाइपोट्रॉफी बोलते हैं। कोई भी चीज़ होती है वो बढ़ने लगती है साइज में, तो एनलार्जमेंट, हाइपोट्रॉफी छोड़िए, सिंपल शब्द याद रखिए, एनलार्ज होने लगेगी कि और ज़्यादा थायराइड बने, ठीक है, थायराइड बोल रहा हूँ, थायरॉक्सिन बने, ठीक है। तो इस केस में आप क्या देखेंगे, thyroid gland बड़ी हो जाएगी, एनलार्ज हो जाएगी, इस कंडीशन को बोलते हैं गोइटर, ठीक है। तो याद रखिएगा गोइटर कब होगा, गोइटर होगा जब बॉडी में जो हमारी Thyroid Gland के हार्मोन्स हैं उनकी कमी हो गई, ठीक है, उनकी कमी हो गई, या आयोडीन की कमी हो गई। आयोडीन की कमी से भी तो यही होगा ना कि ओवरऑल जो है हमारे जो थायरॉक्सिन है उनका लेवल कम हो गया, आयोडीन है ही नहीं तो बन ही नहीं पा रहा, लेकिन सेंस तो बॉडी में होगा ना कि थायरॉक्सिन की कमी हो गई, तो थायराइड तुरंत जागेगा, अपने आप को बड़ा करेगा, ठीक है, जिससे वो और प्रोड्यूस कर पाए, ठीक। तो इस केस को बोलते हैं गोइटर। अब आप नमक सही अमाउंट में वापस लेने लगेंगे अगर आयोडीन की कमी के कारण है, आयोडाइज सॉल्ट वापस ले रहे हैं आप, आयोडीन ले रहे हैं आप, तो ये कंडीशन वापस नॉर्मलाइज कर जाएगी, ठीक। अब बात आती है हाइपो। हाइपो मतलब कमी, ठीक। प्रेगनेंसी में, प्रेगनेंसी में अगर जो मदर है उसके अंदर कमी है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, तो जो बच्चा होगा उसको एक स्टंटेड ग्रोथ होगी, उसका जो मेंटल बैलेंस है वो भी बहुत सही नहीं होगा। तो इस केस को बोलते हैं क्रेटिनिज्म। तो याद रखिएगा क्रेटिनिज्म क्या है, किस हार्मोन की कमी से आ रहा है, तो ठीक है, कंफ्यूजन नहीं करना है। अब एक अडल्ट है, अडल्ट वुमेन है, उसमें हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाएगी तो उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल भी इर्रेगुलर हो जाती है। तो ये ये पॉइंट्स याद रखिएगा, ये सब याद रखने वाली चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट हैं। अब क्या होगा कि थायराइड में कैंसर हो गया, मान लीजिए थायराइड में कैंसर, कैंसर का क्या मतलब होता है कि सेल्स अनलिमिटेड डिवीजन हो रहा है सेल्स का, बहुत ढेर सारी सेल्स आती जा रही हैं, है ना। कैंसर यही तो होता है, अनकंट्रोल्ड सेल डिवीजन। जनरली क्या होती है, सेल जो डिवाइड करती है कंट्रोल्ड मैनर में करती है, ऐसा तो है नहीं कि अनलिमिटेड सेल ग्रो करती जा रही है। उस केस को ही कैंसर बोलते हैं, जब अनलिमिटेड सेल ग्रो करती रहे, डिवाइड करती रहे। अब ये केस अगर हो जाएगा तो आप इमेजिन कर लीजिए कि वहाँ कितनी ढेर सारी सेल्स हो जाएंगी थायराइड की जो ये हार्मोन बना रही हैं, तो हार्मोन का ओवर प्रोडक्शन हो जाएगा। तो हार्मोन को ज़्यादा होना हाइपर होगा, कम होना हाइपो होगा, ठीक। तो इसमें कंफ्यूजन मत रखिएगा। हाइपो का एग्जाम्पल हमने देखा था, गोइटर हो गया था, ठीक है, क्रेटिनिज्म हो गया था। हाइपर अगर हो जाएगा तो बॉडी की मेटाबॉलिक एक्टिविटी यानी फिजियोलॉजी वो गड़बड़ हो जाएगी, इस कंडीशन को हाइपर थायरॉयडिज्म बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, अब ये पॉइंट मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था कि बेसल मेटाबॉलिक रेट कंट्रोल करता है बीएमआर। बीएमआर क्या होता है मैंने बता दिया, आप आराम से लेते हैं तब भी आपकी बॉडी की जितनी एनर्जी रिक्वायरमेंट है। अब थोड़े छोटे मोटे काम भी इसके देख लें कि ये आरबीसीज रेड ब्लड सेल की फॉर्मेशन में भी थोड़ी सी हेल्प करती है। आउटसाइड क्वेश्चंस हैं, आ सकते हैं कि कौन सा इसमें से हेल्प नहीं करता, तो ये सब पॉइंट्स जो हैं ये उस समय के क्वेश्चंस में काम आएंगे। मेन काम तो हमने देख लिया इसका, बीएमआर है पहली चीज़, छोटे मोटे काम और भी देख लेते हैं। अब जो बीएमआर है अभी आपको बता दी एनर्जी के लिए है ना, तो एनर्जी कहाँ से मिलती है? जब हम मेटाबॉलिकली कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स इन सबको, इन सबको हम डाइजेस्ट करते हैं ना, इन सबका कैटाबॉलिज्म होता है जहां से एनर्जी आती है। तो सीधी सी बात है, control the metabolism of carbohydrate, fats and proteins, ठीक।
अब एक और चीज़ होती है, एक और हार्मोन आता है, ठीक है, याद रखिएगा, एक और हार्मोन आता है थायराइड से। मैंने कहा था ना शुरुआत में तीन, अभी दो आप सुनो। तीसरा होता है थायरोकैल्सिटोनिन, नाम ही अपने आप में बता रहा है कैल्सीटोनिन। तो क्या काम होगा, थायरो नाम से समझ में आ रहा है, थायरो यानी थायराइड से, कैल्सीटोनिन ये ब्लड कैल्शियम, ब्लड में कैल्शियम का जो लेवल है उसको रेगुलेट करता है, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट्स थे Thyroid Gland के बारे में। आई होप कि बेसिक आपको आइडिया लग गया हो, revision हुआ हो आपका। एंड आप कमेंट करें कि लेक्चर कैसा लगा और आप क्या देखना चाहते हैं वो कमेंट करें। एंड थैंक यू. आप सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, मेरा कोड LUV10 यूज़ करके Unacademy से ज़रूर जुड़ें। एंड मुझसे पर्सनली जुड़ना है तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक ऐड कर दिया है। Thank you, thank you so much.